दोस्तों, आधार कार्ड एक ऐसा डॉक्यूमेंट बन गया है जिसकी ज़रूरत हर जगह पड़ती है। आधार कार्ड को सरकार द्वारा स्थापित संस्था UIDAI जारी करती है। आधार कार्ड की बढ़ती उपयोगिता के कारण इसे अपडेट रखना भी बहुत ज़रूरी है। आधार कार्ड बनवाते समय आधार के साथ एक मोबाइल नंबर को भी लिंक किया जाता है, लेकिन कई बार एक से ज़्यादा मोबाइल नंबर बदलने के कारण लोग आधार से लिंक मोबाइल नंबर को भी बदल देते हैं। ऐसे में कभी-कभी यह याद नहीं रहता है कि आधार के साथ लिंक नंबर कौन सा है। अगर आप भी यह जानना चाहते हैं कि आपके आधार में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है या फिर कोई मोबाइल नंबर लिंक है या नहीं, तो इसके लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप घर बैठे चुटकियों में यह काम अपने मोबाइल से ही कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको ये वाली लिंक को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके आप इस वेबसाइट पे आ जाइएगा और यहाँ पे इंटर आधार नंबर वाले ऑप्शन में आपको अपना आधार नंबर डाल लेना है और उसके नीचे में ये वाली कैप्चा को आपको यहाँ पे डाल लेना है और फिर प्रोसीड एंड वेरीफाई आधार वाले बटन पर क्लिक करना है। जिसके बाद ये वाली पेज खुलेगी जिसमें यहाँ पे आपको मोबाइल वाले ऑप्शन में अगर आपके आधार में कोई मोबाइल नंबर लिंक होगा तो यहाँ पे आपको लिंक मोबाइल के आखिरी के तीन नंबर दिखाई देगा, जिससे आप यह जान सकते हैं कि आपके आधार में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। और अगर आपके आधार में कोई भी मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा तो यहाँ पे आपको कोई भी नंबर नहीं दिखाई देगा। तो दोस्तों, यह जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बटन को ऑन जरूर कर लें ताकि हमारी ओर से नई नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। वीडियो को पूरी देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में। आपका दिन मंगलमय हो।